जय हिंद दोस्तों, मैं जेपी चौधरी और आप देख रहे हैं YouTube channel service to saving guide. Service to saving guide में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सरकारी सेवा में किसी भी कर्मचारी की जो पदोन्नति होती है, यानी कि promotion होता है higher post या higher grade के लिए, उसमें seniority का एक अहम रोल होता है। तो क्या आप जानते हैं कि जब आपकी पदोन्नति higher post या higher grade के लिए होता है तो आखिर जो promoted post होता है, यानी कि पदोन्नत जो पद होता है, वहाँ आपकी seniority कैसे तय होती है? वैसे तो आपने सुना होगा कि जो सरकारी कर्मचारी होते हैं उनकी पदोन्नति यानी कि promotion अगर पहले DPC द्वारा किया जाता है, यानी कि डिपार्टमेंटल promotion कमेटी द्वारा की जाती है, तो उन्हें इन ब्लॉक सीनियर माना जाता है। और जिन कर्मचारियों की पदोन्नति बाद में DPC के द्वारा की जाती है उनको जूनियर माना जाता है। तो क्या ये हर सिचुएशन में सही है? क्या ऐसा होता है? नहीं तो फिर जो promoted post है उस पर जो कर्मचारी होते हैं जिनको promotion मिलता है, तो उनकी इंटर से seniority और relative seniority कैसे तय होती है? और फिर जो कर्मचारी निलंबित होते हैं, यानी कि जब DPC उनके नामों पर विचार करती है और उस समय में अगर कोई कर्मचारी सस्पेंडेड होता है, यानी कि निलंबित होता है, या फिर डिपार्टमेंटल पेनल्टी भुगत रहे होते हैं, या फिर डेपुटेशन पर होते हैं, long leave पर होते हैं, foreign service पर होते हैं, या फिर अनफिट पाए जाते हैं, तो आखिर उनकी seniority कैसे तय होती है? क्या उनको promotion दिया जाता है या फिर किसी कर्मचारी को रिजर्व्ड SC/ST list से promotion होता है, यानी कि रिजर्व्ड SC/ST कोटा से promotion होता है, तो क्या उनको seniority मिलता है? या फिर जो promoted post पर सारे कर्मचारी होते हैं अलग-अलग परिस्थितियों में promotion होने के बावजूद, तो उनकी आखिर seniority कैसे बनती है? और इसके लिए जो vacancy roster होता है, feeder grade होता है, DPC होता है, इंटर से seniority होता है, ये क्या होता है? तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके मन में उठ रहे हर एक प्रश्न का उत्तर देने जा रहा हूं। आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। यानी कि टॉपिक थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं आपको आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप समझ सके कि seniority list में आप कहां स्टैंड करते हैं, अगर आपका promotion higher grade के लिए होता है या फिर आगे के लिए होता है। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे channel service2savingguide को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए देखते हैं कि इससे संबंधित नियम क्या कहता है। सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूं vacancy roster पर। आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि जो promotion होता है उसके लिए क्राइटेरिया क्या होता है। तो दोस्तों उसके लिए हर डिपार्टमेंट में vacancy roster होता है और vacancy roster में ये डिटेल होता है कि कितनी कर्मचारियों की पदोन्नति की जानी है और किस ग्रेड से कितनी कर्मचारियों की पदोन्नति होनी है। तो ग्रेड से मतलब ये feeder grade से है, जिसे मैं आपको आगे दिखाने जा रहा हूँ। सबसे पहले आप रोस्टर देखिए कि यहाँ रोस्टर में देख रहे हैं कि 12 ऐसे कर्मचारी हैं जिनकी पदोन्नति होने जा रही है हेड क्लर्क के पोस्ट पर, और इसके लिए दो अलग-अलग feeder grade से promotion होना है, यूडीसी से और स्टोर कीपर से। और यहाँ आप देख सकते हैं कि यूडीसी के लिए 75% कोटा तय किया गया है और स्टोर कीपर के पोस्ट से promotion के लिए 25% कोटा तय किया गया है। तो ये जो रोटेशन ऑफ कोटा है ये भी आप देख रहे हैं। अब देखिए कि जो 2020 को लेते हैं, जिसे आप वैकेंसी ईयर यहाँ पर कह सकते हैं, तो उसमें तीन यूडीसी को यूडीसी से हेड क्लर्क के पोस्ट पर promotion किया जाना है और दो स्टोर कीपर से किया जाना है, यानी कि 2020 की जो वैकेंसी है वो टोटल 5 है जिनको हेड क्लर्क के पोस्ट पर promotion किया जाना है। इसका डिटेल है। आगे देखिए vacancies of the previous year, जिसे आप कहते हैं कैरिड फॉरवर्ड वैकेंसी। तो 2019 की जो वैकेंसी है इसमें 5 यूडीसी का सिलेक्शन होना है, यानी कि promotion होना है हेड क्लर्क के लिए, और 2 स्टोर कीपर का होना है। तो टोटल आप देख सकते हैं कि इसमें 8 यूडीसी को प्रमोट होना है और, और 4 स्टोर कीपर का promotion हेड क्लर्क पोस्ट के लिए होना है। और इसके लिए जो रोटेशन ऑफ कोटा है ये 75% और 25% है, यानी कि जो कोटा रखी गई है वो 75% और 25% है। टोटल ये 12 होना है। अब ये देख सकते हैं कि इसे हम कहते हैं vacancy roster. अब दूसरा जो प्रश्न है कि जब ये अलग-अलग feeder grade, feeder grade क्या हुआ वो आप जानिए कि feeder grade जैसे यूडीसी हुआ और आप देख रहे हैं कि यहाँ स्टोर कीपर है, दो अलग-अलग ग्रेड से हेड क्लर्क में promotion होना है। तो यूडीसी का जो ग्रेड हुआ वो एक feeder grade हुआ और जो स्टोर कीपर का ग्रेड हुआ वो दूसरा feeder grade हुआ, यानी कि इन दोनों feeder grade से हेड क्लर्क के लिए promotion होना है। तो जब दोनों का promotion होगा तो आखिर किनको सीनियर माना जाएगा, यानी कि जो प्रमोटेड पोस्ट होता है, यानी जो promotion लिस्ट होगा, मेरिट लिस्ट होगा, तो उसमें आखिर किनको सीनियर माना जाएगा। और अलग-अलग ईयर के लिए आप वैकेंसी यहाँ पर देख रहे हैं। तो इसका भी आंसर मैं आपको देने जा रहा हूँ कि अगर एक से दूसरे में होता है तो इंटर से seniority लगभग सेम हो जाता है जो फिट पाए जाते हैं, लेकिन जब अलग-अलग feeder grade से होता है तो उनकी seniority कैसे तय होगी। तो सबसे पहले आप, आप एक बार यहाँ ध्यान दीजिए कि ये feeder grade क्या है। feeder grade के लिए आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ ये लिस्ट। यहाँ लिस्ट देख रहे हैं कि feeder grade जो वन है यूडीसी का, इसमें दस कैंडिडेट के नाम पर विचार किया गया है, यानी कि आठ का सिलेक्शन होना है इसमें से। और दूसरी साइड आप देख रहे हैं कि ये जो यहाँ पर छः कैंडिडेट देख रहे हैं जिनके नामों पर विचार किया गया है DPC के द्वारा, वो यहाँ पर छः कैंडिडेट हैं जिसमें से चार का सिलेक्शन होना है। और सबके सामने में रेड कलर से आप देख सकते हैं कि कोई डेपुटेशन पर है, कोई study leave पर है, कोई सस्पेंडेड है, या फिर कोई long leave पर है, कोई foreign service पर है, किन्हीं को माइनर पेनल्टी मिल चुका है, उसका स्टेटस भी आप यहाँ देख रहे हैं। अब ये दोनों लिस्ट का देखिए promotion या तो एक बार किया जा, सिंगल DPC करेगी दोनों पोस्ट का promotion एक बार, यानी बारह कैंडिडेट का सिलेक्शन कर सकती है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि अलग-अलग टाइम पर DPC बैठाया जाए, एक बार यूडीसी से promotion करने के लिए और दूसरी बार स्टोर कीपर के पोस्ट से हेड क्लर्क पोस्ट पर promotion करने के लिए। ऐसा भी संभव है कि दो DPC बनाया जाए। तो अगर एक DPC बनता है या फिर दो DPC बनता है तो ये कैसे तय होगा? तो दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ लेफ्ट साइड में जो आप टेबल देख रहे हैं उसमें आप यहाँ देख रहे हैं कि आठ नाम का सिलेक्शन हुआ है। तो आठ नाम का जो सिलेक्शन हुआ है, तो अब ये देखिए कि दोनों की जो जितने जितने कैंडिडेट का सिलेक्शन होना है वो अब तय हो चुका है। अब यहाँ देखिए कि ये कंबाइंड मेरिट लिस्ट है। तो अब ये क्या होगा कि अगर दो अलग-अलग लिस्ट यानी कि दो अलग-अलग DPC इनके नामों पर विचार करती है और दो बार रिपोर्ट देती है, तो बाद में इस तरह से पचहत्तर और पच्चीस परसेंट के कोटा में उनको इंटरपोलेट किया जाएगा, यानी कि अरेंज किया जाएगा। पचहत्तर परसेंट का मतलब है कि पहले तीन यूडीसी को जगह मिलेगी और फिर जो बाकी पहले तीन यूडीसी को जगह दिया जाएगा और बाद में फिर जो यहाँ पर मिलेगा एक स्टोर कीपर को जगह दिया जाएगा। फिर यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर तीन यूडीसी है, लेकिन आगे बताऊंगा कि आप एक देख सकते हैं कि एक सस्पेंडेड है। फिर उसके बाद देखिए एक स्टोर कीपर को दिया गया है, चूँकि कोटा पच्चीस परसेंट है, फिर तीन यूडीसी को लिया गया है, लेकिन आप यहाँ देखिए कि एक रेड में यहाँ लिखा हुआ है, इसको भी हटाया जाएगा लिस्ट से। फिर उसके बाद देखिए कि यहाँ पर जो बारहवां कैंडिडेट यहाँ पर देख रहे हैं, इनका सिलेक्शन हुआ है। फिर तेरहवां कैंडिडेट देख रहे हैं, चौदहवां देख रहे हैं और पंद्रहवां देख रहे हैं। अब आखिर आप सोच रहे हैं कि ये जो कैंडिडेट इतने हैं तो इससे इसका क्या लेना देना है, इस लिस्ट का क्या लेना देना है। अब आप आगे देखिए, यहाँ सबसे पहले ऊपर में आप देख रहे हैं कि जो मनोज कुमार है उनको अनफिट पाया गया है DPC के द्वारा, इसलिए उनके नामों को हटा दिया जाएगा। दूसरा आप देख रहे हैं कि पाँच नंबर पर seniority है, किनकी है, अंकिता की, और लेकिन वो सस्पेंडेड हैं, तो मेरिट लिस्ट जो बनेगा तो सस्पेंडेड कैंडिडेट को का नाम भी हटा दिया जाएगा। उसके बाद आप देखिए कि एक को माइनर पेनल्टी मिला हुआ है, तो जब पेनल्टी होता है तो उस दौरान promotion होना संभव नहीं है, इसलिए इनके नाम को भी हटा दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले आप जरा इस लिस्ट को देखिए, चूँकि आठ का promotion होना है और इसमें आप यहाँ देख रहे हैं कि जो हरीश ओबीसी है इनको माइनर पेनल्टी मिला हुआ है, और इससे पहले मोहम्मद सरफराज को देखिए। अब एक बार मैं आपको ले चलता हूँ पिछले लिस्ट पर। यहाँ देखिए कि यहाँ पर मोहम्मद सरफराज दसवें नंबर पर हैं, लेकिन वहाँ सिलेक्शन लिस्ट में आप देखेंगे कि क्रिस को हटा दिया गया है, क्योंकि ये जो लिस्ट है इसमें एक एससी कैंडिडेट के लिए रिजर्वेशन है, यानी कि एक सीट जो प्रमोट होना है वो एससी कैंडिडेट का होना है। इसलिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब ये लिस्ट बनाया गया है तो आठ में आप देख रहे हैं क्रिस का नाम नहीं है, क्योंकि एक नीचे वाले को लिया गया है और क्रिस जो मोहम्मद सरफराज से सीनियर थे उनको लिस्ट से बाहर कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ इस लिस्ट में बारहवें नंबर पर हैं, जबकि ओरिजिनल जो कंसीडर किया गया था उसमें ये दसवें नंबर पर थे। और सरफराज से पहले आप पहले लिस्ट में देखे हैं कि वहाँ पर क्रिस आ रहा था, लेकिन उनको सप्रेस कर दिया गया है। अब आइए, ये लिस्ट आपने देख लिया। अब ये देखिए कि DPC लिस्ट कैसे तैयार करती है। आपने देख ही लिया कि जितने कैंडिडेट यानी कि फिट पाए गए हैं, जैसे वहाँ देखा है कि एक अनफिट पाया गया, एक कैंडिडेट के साथ क्या हुआ, सस्पेंडेड है, एक को माइनर पेनल्टी मिला हुआ है, और एक जो क्रिस ओबीसी को आपने देखा है तो उस कैंडिडेट क्या है कि जो उनसे नीचे एक एससी कैंडिडेट है और उससे पहले सात का सिलेक्शन हो चुका है, आठवां में उनका नहीं हुआ, क्योंकि आठवां में एक कम से कम एससी कैंडिडेट होना चाहिए, तो एससी कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। अब यहाँ देखिए बारह कैंडिडेट का लिस्ट यहाँ पर तैयार है। ये हो गया, इसे कहते हैं कंबाइंड मेरिट लिस्ट। अब ये कंबाइंड मेरिट लिस्ट में देखिए कि जो दो बार अगर होता तो बाद में इसे अरेंज करना पड़ेगा, यानी कि अलग-अलग DPC अगर स्टोर कीपर और यूडीसी के लिए लिस्ट बनाती, प्रमोट करती, तो उसे बाद में फिर इसी तरह से अरेंज करना पड़ता। लेकिन सिंगल DPC करेगी तो एक साथ ही इसे अरेंज कर देगी, चूँकि यहाँ जो कोटा सिस्टम है पचहत्तर और पच्चीस का है, तो हर तीन यूडीसी के बाद जो promotion मिलेगा seniority list में जो आएगा एक स्टोर कीपर आएगा। हर तीन यूडीसी के बाद एक स्टोर कीपर आएगा वहाँ पर। और जो बाद में देख रहे हैं कि दो नरेश कुमार और मोनिका जो है, ये दोनों स्टोर कीपर के पोस्ट से हैं। तो देखिए अरेंज करने के बाद जो लास्ट में बच जाते हैं उसको बंच करके सीधे बॉटम में रख दिया जाता है। यानी कि दसवें नंबर पर यहाँ देख रहे हैं कि जो यूडीसी का लिस्ट है वो एग्जॉस्ट कर गया वहाँ पर। अब जो दो बच गए हैं स्टोर कीपर में से, उनको सबसे नीचे में दोनों को जगह दे दिया गया है। तो ये हो गया मेरिट लिस्ट। या तो सिंगल DPC अगर अलग-अलग प्रमोट करती है तो बाद में इस तरह से इंटरपोलेट किया जाएगा, इस तरह से अरेंज किया जाएगा। अगर एक ही DPC स्टोर कीपर और यूडीसी को कंसिडर करती है और एक ही बार प्रमोट करती है तो इस तरह की लिस्ट बना के देगी। तो आपके मन में उठ रहा होगा कि इसमें सीनियर कौन है, जूनियर कौन है। अब देखिए इंटर से seniority, आप पहले यूडीसी के देखिए, जैसे आप ओरिजिनल लिस्ट में seniority देख रहे थे उसी तरह का seniority यहाँ भी है, क्योंकि seniority ऊपर नीचे किसी की नहीं हुई है। और दूसरा चीज़ जो स्टोर कीपर है, अब देखिए यहाँ पर पाँचवें नंबर से ऊपर चौथे नंबर पर स्टोर कीपर आ गया है प्रमोटेड लिस्ट में seniority में। चूँकि 25% जो कोटा सिस्टम है वो किसके लिए है, तो स्टोर कीपर के लिए है। तो देखिए कि अब ये seniority list हो गया, यानी कि अजय कुमार चूंकि एक पर है, इस लिस्ट में सबसे सीनियर हैं और मोनिका सब बारहवें नंबर पर हैं, ये सबसे जूनियर हैं। और यही इनकी तो दो चीज़ को ख्याल रखा जाता है, यानी कि जिस feeder grade से promotion होता है वहाँ जो seniority होती है उसको मेंटेन करना है। और दूसरी चीज़, प्रमोटेड पोस्ट में जितना रोटेशन ऑफ कोटा होता है उसके हिसाब से seniority को अरेंज करना है। तो अब देखिए जो अपने अपने feeder grade में जो seniority थी वो भी मेंटेन है यहाँ पर सबका, उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं हुआ है। अब आइए इस तरह से seniority डिटरमाइन होती है। अब ये इन सब का इंटर से seniority हो गया, relative seniority हो गया और यही लिस्ट है। अब आपके मन में प्रश्न उठता है कि ये लिस्ट तो बन गया, लेकिन अब इनमें से सीनियर किन को माना जाएगा? जिस डेट से इनका promotion हुआ है उस डेट से इनको सीनियर माना जाएगा, या फिर जिस डेट से इनको कंफर्म किया गया है, यानी कि पोस्ट पर कंफर्म किया गया है, प्रोबेशन अगर है तो प्रोबेशन पूरा हुआ है तो उस डेट से माना जाएगा। तो दोस्तों ये चूंकि काफ़ी विवादास्पद रहा है इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, उन्नीस सौ बिरानवे से इस प्रोसीजर को ख़त्म कर दिया गया है, यानी कि जो लिस्ट है इनको, इनका प्रोबेशन कभी भी क्लियर हो उनकी seniority की नंबर वही रहेगी, seniority नंबर जो है वही रहेगी। लेकिन उन्नीस सौ बिरानवे से पहले क्या होता था, जिस डेट से कंफर्मेशन होता था उसी डेट से seniority काउंट होती थी, लेकिन उस सिस्टम को अब ख़त्म कर दिया गया है। तो यानी कि जो promotion के जो लिस्ट है, ये जो DPC ने तैयार किया है, इसमें जो seniority है यही seniority रहेगी कंफर्मेशन होने के बाद भी। अब आइए छठा क्वेश्चन है कि जो seniority की लिस्ट में जैसे देखा है कि वहाँ एक नंबर पर मनोज कुमार थे स्टोर कीपर में, लेकिन उनको जगह नहीं मिला फाइनल लिस्ट में क्योंकि वो अनफिट पाए गए। हो सकता है उनका एपीआर सही नहीं हो, उसके आधार पर DPC ने अनफिट करार दे दिया उनको। अब मान लीजिए जब अनफिट करार हो जाते हैं, उसके लिए लिस्ट दिखाता हूं यहाँ पर कि आप देख सकते हैं कि मनोज कुमार सबसे ऊपर है स्टोर कीपर के लिस्ट में, लेकिन फाइनल लिस्ट में इनका नाम नहीं है चूंकि DPC इनको अनफिट पाया है। तो अब ये क्वेश्चन उठता है कि बाद में अगर इनका promotion होता है, बाद में कभी फिट पाए जाते हैं और दूसरे DPC के द्वारा इनके नाम को कंसिडर किया जाता है और ये फिट पाए जाते हैं, तो क्या इनको seniority मिलेगी जो seniority यहाँ पर है? तो दोस्तों इसके लिए इनको seniority नहीं मिलेगी, यानी कि बाद के DPC के द्वारा इनकी चूँकि पदोन्नति की जाएगी, तो इसलिए अगर बाद के DPC इनके नाम को कंसिडर करती है और फिट पाते हैं तब इनका promotion होता है। तो जो इनसे पहले भले इनके जूनियर का promotion हो चुका है, लेकिन फिर ये उनसे जूनियर हो जाएंगे, यानी कि नेक्स्ट DPC में इनके नाम का कंसिडर हुआ है तो उस DPC के जितने लोग होंगे, तो जो अभी आपने लिस्ट देखा है तो उस DPC में जितने लोग हैं सबसे जूनियर ये होंगे, और उस पैनल में जहां भी इनकी seniority रखी जाएगी तो वही उनका seniority होगा, यानी कि रिगेन नहीं कर सकते, दोबारा अपनी seniority का अब ये हासिल नहीं कर सकते जो seniority इनको पहले थी feeder grade में, ये नहीं है। अब यहाँ दूसरा क्वेश्चन है कि आपने देखा है कि यहाँ देखिए क्रिस जो नब्बे नंबर पर था, अगर आठ का सिलेक्शन होना था तो एक सस्पेंडेड है, इनके नामों को अगर यहाँ पर हटा दिया जाता तो उसके बाद क्रिस का नंबर आता था, लेकिन क्रिस को सप्रेस कर दिया गया है और इसके बदले मोहम्मद सरफराज को लिया गया है जो एससी कैटेगरी से हैं। तो अब यहाँ पर यह भी एक क्वेश्चन उठता है जो क्या जो एससी जो मोहम्मद सरफराज हैं एससी कैटेगरी से, इनको जो promotion दिया गया है तो क्या इनको seniority भी मिलेगी या सिर्फ पोस्ट मिलेगा? यानी कि आपने देखा है कि क्रिस को इन्होंने सुपरसीड कर दिया और बाद में अगर क्रिस की अगर मान लीजिए promotion होता है तो क्रिस क्या मोहम्मद सरफराज से सीनियर होंगे अगर बाद में उनका promotion होता है तो? दोस्तों ऐसा नहीं है कि एससी कैटेगरी के लिए वो रिजर्व सीट था और एक का सिलेक्शन हुआ, इसलिए क्रिस को सप्रेस करके उससे आगे कंसीडर किया गया और मोहम्मद सरफराज तक आया और इनका सिलेक्शन हुआ है, ये फिट भी पाए गए हैं। अब जैसे लिस्ट में आपने देखा है वहाँ पर उसी तरह इनकी seniority होगी और क्रिस जिनको सप्रेस किया गया है, अभी seniority में सुपरसीड किया गया है, वो कभी भी इनसे सीनियर नहीं हो पाएंगे। यानी कि बाद की अब DPC इनके नाम को कंसीडर करेगी, तो इसलिए बाद के DPC में जो promotion होगा तो ऑफ कोर्स ये मोहम्मद सरफराज से जूनियर होंगे, यानी कि अब इनका भी seniority मोहम्मद सरफराज के नीचे आएगा। तो अब उसी से संबंधित आठवां क्वेश्चन है कि क्या जो जनरल ओबीसी कैटेगरी, जैसे कि यहाँ आपने देखा है क्रिस ओबीसी कैटेगरी से हैं और इनके बाद में DPC के द्वारा promotion होता है, तो जो पहले आप यहाँ देख रहे हैं कि जो इनका ओरिजिनल पोजीशन है क्या ये रिगेन कर पाएंगे?
तो दोस्तों ओरिजिनल पोजीशन रिगेन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इनसे पहले यहाँ पर मोहम्मद सरफराज की promotion हो चुका है, ये अब मोहम्मद सरफराज के नीचे ही आएंगे। यानी कि जो promotion होगा तो जो इनको सुपरसीड किया था उनको अब ये जो सुपरसीड इनको किया था अब उससे ऊपर इनकी seniority नहीं जाएगी, बल्कि उनसे नीचे रहेगा। अब यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन नंबर नाइन कि जब seniority होती है तो यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि पैनल में आपने देखा है वहाँ पर कई सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो या तो long leave पर हैं, डेपुटेशन पर है, foreign service सर्व या फिर study leave पर हैं। तो आखिर उनको promotion मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि वो लोग तो मौजूद हैं नहीं डिपार्टमेंट में promotion लेने के लिए। तो फिर अगर promotion होता है तो उनकी seniority का क्या होगा? तो दोस्तों इसके लिए ये क्लियर किया गया है कि जब प्रमोशन लिस्ट बनता है तो उनमें उनके seniority का भी प्रोविज़न किया जाना चाहिए। भले उनका promotion तब होगा जो भी study leave पर हैं, foreign service पर हैं या फिर डेपुटेशन पर हैं, जब अपने कैडर में वापस आएंगे तभी promotion होगा, लेकिन उनकी seniority काउंट होगी जिस डेट से उनको, यानी कि जिस डेट से वो पैनल तैयार हुआ, पैनल यानी कि ये जो पैनल है तो इसमें जिस जैसे देख रहे हैं कि मोनी राय foreign service पर है, पीएस सरदार long leave पर है, और इस तरह से कि ये लोग भले बाद में ज्वाइन करेंगे लेकिन इनका seniority का जो नंबर है यहाँ पर वो सेम रहेगा, उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा। भले इनकी इनको promotion बाद में मिलेगा जब ये कैडर में वापस आएंगे, लेकिन seniority इनका डिस्टर्ब नहीं होगा। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और ये है कि जो डेपुटेशन पर जाते हैं तो ज़्यादा पब्लिक इंटरेस्ट में होता है, तो पब्लिक इंटरेस्ट में होता है तो उनके seniority को तो यहाँ पर बरकरार रखा जाएगा, मेंटेन किया जाएगा। लेकिन जो लोग एक्स कैडर पोस्ट पर जाते हैं, कोई एडवर्टीजमेंट आया है जिसके रिस्पॉन्स में एक्स कैडर पोस्ट पर जाते हैं अपनी सेवा देने के लिए, और इसी बीच में जब वो डेपुटेशन पर होते हैं तभी उनका promotion ड्यू होता है, तो इस केस में क्या होगा? तो दोस्तों इसके लिए प्रोविज़न है कि अगर आप गए हैं तो आपको यहाँ से इंफॉर्मेशन दिया जाएगा कि promotion होने वाला है, आप यहाँ रिपोर्ट कीजिए डिपार्टमेंट में। अगर आप रिपोर्ट करते हैं उस समय में तो आपके नाम को कंसीडर किया जाएगा, नहीं तो आपके नाम को उस लिस्ट से हटा दिया जाएगा। और फिर बाद, बाद में अगर आपको promotion मिलती है तो आप समझ गए होंगे कि आप इन लिस्ट में जितने भी लोग हैं उनसे जूनियर हो जाएंगे, यानी कि आपको मौका दिया जाएगा कि आप उस डिपार्टमेंट को छोड़ के अपने डिपार्टमेंट में वापस आ जाइए जब promotion होने वाला होगा उस समय में। अगर नहीं आते हैं तो फिर आप जूनियर हो जाएंगे, आपको seniority पर कोई अधिकार नहीं मिलेगा। अब इसी से संबंधित ये है कि अगर कोई कैंडिडेट अगर long leave पर होता है उस समय में जब promotion होता है, तो long leave पर होने के कारण है कि अगर प्रमोशन लिस्ट जैसे आप यहाँ देख रहे हैं तो जो long leave पर होते हैं, जैसे यहाँ पीएस सरदार हैं, तो ये तो promotion लेंगे नहीं उस डेट से, चूँकि ये long leave पर हैं। तो इस केस में क्या होगा, तो देखिए इस केस में दो तरह का प्रोविजन किया गया है। एक तो है long leave और दूसरा है फिजिकल डिसेबिलिटी। उसके कारण अगर कोई long leave पर होता है, दो कारण हो सकता है। तो इसमें आप ये देख सकते हैं कि अगर कोई अदरवाइज long leave पर है तो उनको promotion होने के बाद उनको ये कहा जाएगा कि अगर आप promotion चाहते हैं तो आप छुट्टी को ख़त्म करके आप लौट जाइए। अगर वह आदमी उस वैकेंसी ईयर में या छः महीने के अंदर अगर लौट जाता है, या फिर इस पैनल में जैसे पीएस सरदार हैं, लास्ट मोनिका है, लास्ट इसको promotion ऑफर किया जाता है, अगर उस डेट तक वापस आ जाते हैं तो उनकी seniority जैसे यहाँ चार नंबर पर है उसी तरह से रहेगी, नहीं तो उनका भी नाम इससे हटा दिया जाएगा, फिर उनको seniority नहीं मिलेगी। अगर कोई फिजिकल डिसेबिलिटी होता है किन्हीं को, यानी कि कोई मेडिकल जैसे लीव पर हैं कहीं पर, तो उनको तो लाना सही भी नहीं है, तो इस केस में उनको नोशनल promotion दिया जाता है, भले वो नहीं है, उनको promotion तो तब दिया जाएगा जब वो कैडर में रिटर्न होंगे, लेकिन नोशनली उसी डेट से उनको promotion दिया जाता है जिस डेट से उनके जूनियर को यानी कि promotion मिला है। जैसे अगर मान लीजिए कि long leave पर है तो इनसे नीचे कैंडिडेट को जिस डेट से promotion मिला है उसी डेट से उनकी भी seniority मिलेगी, और इस लिस्ट में जो आप seniority देख रहे हैं वो seniority डिस्टर्ब नहीं होगा, उनकी seniority बनी रहेगी, यानी कि नोशनली वो promoted माने जाएंगे। अब बात करते हैं कि अगर किसी कर्मचारी के खिलाफ अगर मान लीजिए पेनल्टी चल रहा हो, यानी कि आपको कोई सज़ा मिली हो और आप सज़ा भुगत रहे हैं, उसी दौरान DPC बैठती है, तो इसका क्या होगा। अब इसका क्या होगा तो आप जरा यहाँ देखिए कि जब DPC बैठती है तो आपके नाम पर विचार तो अवश्य किया जाएगा, और विचार करने के बाद अगर लगता है कि पेनल्टी देने के बावजूद भी आप फिट हैं promotion के लिए, तो आपके नाम को सील्ड कवर में रख देगी, यानी कि इस लिस्ट में आपका नाम नहीं होगा। जैसे अंकिता जो जो उस समय जैसे यहाँ देख रहे हैं कि हरीश है ओबीसी, यहाँ माइनर पेनल्टी, ये ओरिजिनल लिस्ट आपको दिखा रहा हूँ, ये promoted नहीं है, promoted वाला इससे पहले देखा है। जो ये लिस्ट है इनके नामों को ड्रॉप कर दिया गया है, उसमें वो सील्ड कवर में रख दिया जाएगा। लेकिन जब आपकी पेनल्टी खत्म होगी तो आपको यही seniority मिल जाएगी, यानी कि पेनल्टी खत्म होने के बाद जो seniority लेवल आपका इस लिस्ट में होता तेरहवें नंबर पर, अगर आपको उस समय में सज़ा नहीं मिली होती और आपको भी प्रमोट किया जाता, लिस्ट में नाम डाला जाता, तो आप तेरहवें नंबर पर होते। तो पेनल्टी खत्म होने के बाद ये जो है आपको वही seniority मिलेगी, लेकिन promotion मिलेगा जब पेनल्टी खत्म हो जाएगी। और ऐसा होता है माइनर पेनल्टी के केस में, मेजर पेनल्टी के केस में जनरली promotion का सवाल नहीं उठता है। तो इस तरह से आपकी seniority बरकरार रहेगी, लेकिन आपको जो promotion मिलेगा वो पेनल्टी खत्म होने के बाद। अब लास्ट क्वेश्चन है इसमें कि अगर आप उस समय में जब DPC आपके नाम पर विचार करती है, आप सस्पेंडेड रहते हैं तो क्या होगा? तो दोस्तों इसके लिए जो प्रोविज़न किया गया है कि सस्पेंशन के दौरान जो होता है आपके नाम पर भी विचार किया जाता है। ऐसा नहीं है कि नाम पर विचार नहीं होता है, लेकिन उसको सील्ड कवर में रखा जाता है, यानी कि आप फिट हैं अनफिट हैं उसको एक लिफाफे में बंद करके रख दिया जाता है। और जब आपका सस्पेंशन खत्म होता है, यानी कि जो आप पर विभागीय कार्रवाई चलती है उसके बाद आप निर्दोष साबित होते हैं, तो आपको promotion उसी डेट से मिलेगी जिस डेट से बाकी कर्मचारी को दी गई है, और आपकी seniority भी वही रहेगी। लेकिन आप सोचेंगे कि promotion तो हो चुका है, अगर सीट नहीं है तो क्या? इसके लिए है कि जो फर्स्ट वैकेंसी होगी उसमें आपको promotion दिया जाएगा और आपके seniority को मेंटेन किया जाएगा। लेकिन अगर कोई पोस्ट वहाँ नहीं है तो इस केस में जो लास्ट पर्सन होगा, जैसे यहाँ मोनिका को देख रहे हैं कि लास्ट जो उस DPC की लिस्ट में जो लास्ट पर्सन है उनको रिवर्ट किया जाएगा और आपको promotion दिया जाएगा। और promotion देने के बाद आपकी seniority वही होगी जो आपकी होनी चाहिए थी अगर आप सस्पेंडेड नहीं होते। तब जो promotion लिस्ट में आपकी seniority पर seniority नंबर होनी चाहिए वही आपको मिलेगी। तो दोस्तों यही है seniority से संबंधित प्रोविज़न। और इसके बाद भी आपके मन में अगर कोई प्रश्न है तो आप कमेंट, कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे पूछ सकते हैं और मैं भरसक आपके प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों मुझे पूरा विश्वास है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। यह वीडियो देखने के लिए आपको एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।